हेलो गाइज वेलकम टू हेलबेस टीवी गाइज आज हम आपको एक्षपेंस रेसो क्या होता है यह समझाने वाले हैं गाइज आपने स्टोक मार्किट में एक्षपेंस रेसो के बारे में तो जरूरी सुना होगा जब भी आप किसी म्यूचर फंड इसकी में इन्वेस्ट करन है वेल गाइस चली समझते हैं एक्षपेंस रेसो क्या होता है ध्यान दीजिएगा मुचल फंड इसकीम का एक्षपेंस रेसो इसकीम के मैंजमेंट के लिए इन्वेस्टर्स द्वारा मुचल फंड हाउस को यानि एक्षपेंस रेसो कहलाता है एक तरह से मुचल फंड के यूनिट्स खरीदने वाले इन्वेस्टर से ही वसू ले जाते हैं इन सभी खर्चों के निकालने के बाद ही किसी मुचल फंड इसकीम की नेट एसेट वेल्यू निकाली जाती है कुल मिलाकर मुचल फंड एक्षपेंस रेसो यह बताता है कि आपके इन्वेस्मेंट पोर्टफोल्यू के लिए मुचल फंड मैनेजमेंट आपसे कितनी पीस बसूर रहा है इसका सीधा असर आपको मिलने वाले रेटरंस पर पड़ता है जैसे एक्जामपिल मान लीजिए आपने किसी मुचल फंड इसकीम में एक लाग रुपिया इन्वेस्ट किया और अगर इस फंड का एक्षपेंस रेसो बन परसेंट है तो आपको यहां मुचल फंड मैनेजमेंट के लिए एक हजार रुपे सालाना पीस चुकानी पड़ेगी जैसे अगर इस फंड ने यहां दस परसेंट के रिटरंस दिये हैं तो असल में यहां आपको 9% के रिटरंस ही मिलेंगे So guys किसी भी मुचल फंड इसकीम में इन्वेस्ट करते टाइम हमें उस फंड का एक्षपेंस रेसो ज़रूर देख लेना चाहिए क्योंकि एक्षपेंस रेसो से ही हमें पता चलता है कि कोई फंड हमें कितना सस्ता है कितना महंगा पड़ेगा एक्षपेंस रेसो का कम या ज्यादा होने का आसार सीधे हमें मिलने वाले रिटरंस पर पड़ता है गाइस मार्केट में काफी सारे ऐसे मुचल फंड प्लांस मौजूद है जिनका एक्षपेंस रेसो वन परसेंट से भी कम है और जो अच्छे रिटरंस दे पा रहा है यानि कम लागत में ज्यादा कम आई ये थी एक छोटी से जानकरी एक्षपेंस रेसो के बारे में हमारे चैनल हेलबेस टीवार पहले सही roe ratio, eph ratio, pb ratio के बारे में details वीडियो अफन पर लोड है साथ ही हमारे चैनल हेलबेस टीव पर mutual fund से related काफे साहे informative वीडियो अफ लोड है आप उन्हें देख सकते हैं आपको जानकरी अच्छी लगी हो तो पिलीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दें जिससा आपको इस तरह की नयानवारी वीडियो की नॉटिफिकेशन मिलते रहेंगे इस वीडियो को लाइक करें दोस्तों में शेयर करें थैंक्स वर वाचि इस वीडियो प्रेस वीडियो की नॉटिए इस वीडियो लाइक है